नमस्कार दोस्तों, इस वक्त ददरी मेला स्थल पे मैं मौजूद हूँ और ददरी मेला अब धीरे धीरे सजने लगा है। छठ पूजा के बाद अब दुकानदार अन्य प्रांतों से, अन्य जनपदों से बलिया के ऐतिहासिक ददरी मेला में पधार रहे हैं। हम अपने पीछे आप देख सकते हैं कि झूले वगैरह लग रहे हैं। बाहर से आए दुकानदार किस तरीके से ददरी मेला को बेहतर बनाया जाए, उस दृष्टि से वर्क और काम दोनों हो रहा है। ये आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी झूले हैं। इस बार नगर पालिका के प्रयास ये है कि एक जगह झूलों का पूरी लाइन हो, ताकि कोई दो जगह तीन जगह झूले की तरफ न बढ़े। एक जगह हर तरह के, हर वैरायटी के मनोरंजन से संसाधन जो भी जुड़े हैं वो एक जगह मिले। ये प्रयास है नगर पालिका अध्यक्ष का। ये आप चूना देख सकते हैं। अब इस चूने का ये बॉर्डर दे दिया गया है। अब दुकानदार इस चूने के अंदर अपनी दुकान को सजाएंगे। जैसा जो मुझे जानकारी मुझे यहाँ से प्राप्त हुई है लोगों के द्वारा, दुकानदारों के द्वारा, उन लोगों ने ये बताया है कि छः हज़ार रुपया पर लट्ठा के दर से नगर पालिका के कोष में ऑनलाइन पेमेंट किए जा रहे हैं, जो दुकानदार करके रसीद प्राप्त कर रहे हैं, बैंकों में जाके जमा कर रहे हैं। अब उन्हें कल जो सूचनाएं हैं कि कल उन्हें ज़मीन मिलेगी, इसके बाद वो अपना दुकान सजाएंगे। तो ऐतिहासिक ददरी मेला को बेहतर और सुंदर बनाने के लिए ये प्रयास जारी है। दुकानदार ये भी हैं, ये पिंटू भाई चाट वाले नामी आदमी हैं, बहुत अच्छा चाट खिलाते हैं, मनपसंद चाट। इनको आप शकल से जानते हैं। आप कभी भी कासिम बाज़ार के सेंट थॉमस स्कूल के पास जाएंगे तो सुबह की नाश्ता आप, आप कराते हैं। क्या हुआ, ज़मीन मिला?
अभी मिल जाएगी, ज़मीन नप चुकी है अभी।
अच्छा,
हाँ, कल मिल जाएगी, बढ़ चुकी है।
क्या लगा पैसा?
मैं मेला पाँच हज़ार लट्ठा लगा।
हम्म, पाँच हज़ार लट्ठे में दिया, पैसा जमा हो गया, रसीद मिल गई।
फिर जमा हो गया है, रसीद मिल गई है।
अब कब लगाना है फिर?
कल से लगाना है।
जगह कल मिलेगी?
कल मिलेगी।
तो जगह बदलेगी या पुराने जहाँ थे वहीं वहीं मिलेगी?
पुराने जगह जहाँ है वहीं मिलेगी। हाँ।
और लोगों से बात करते हैं। बिजली की व्यवस्था नगर पालिका की तरफ से हो रही है, जो मेले को रोशनीमय बनाएगी। मेले में सुंदर रोशनी हो और किसी को किसी तरह का कोई दिक्कत ना हो, उसको उसको देखते हुए बिजली की सारी व्यवस्था पोल वाइज यहाँ होगा और यहीं से बिजली की सप्लाई होगी। लोग बिजली का लाभ लेंगे। दोस्तों, ये ददरी मेला है जहाँ क्रेन भी देख सकते हैं कि झूले वगैरह ऊंचाइयों पर चूँकि लगता है, इसलिए क्रेन की आवश्यकता पड़ती है। तो यहाँ क्रेन भी हैं और बाहर से आए दुकानदार भी अब झूले वगैरह को अंतिम रूप देने में लगे हुए हैं। आप 25 तारीख तक यानी 25 नवंबर तक मेला बनके पूरी तरह से तैयार होगा। 27 तारीख को, 27 और 28 को कार्तिक पूर्णिमा है और 27 तारीख को यानी 27 नवंबर को गंगा की महाआरती होगी और 28 तारीख को जो गंगा से जो भीड़ निकलती है गंगा स्नान करने के बाद, वो सीधे ददरी मेला पहुंचती है। तो ददरी मेला को बेहतर बनाने के लिए नगर पालिका और जिला प्रशासन, अभी कल देखा आपने उत्तर प्रदेश सरकार के परिवहन मंत्री दयाशंकर सिंह जिला अधिकारी पुलिस अधीक्षक के साथ मौके पर मौजूद थे। उन्होंने ददरी मेला का मैप देखा, नक्शा देखा, किस तरीके से मेला को स्थापित किया जा रहा है। काफ़ी उस पर डिस्कस हुआ, काफ़ी उस पर दिमाग लगा लोगों का, अधिकारियों का, मंत्री का, कि इस मेले को कैसे बेहतर बनाया जाए, रास्ता कैसा हो, जो किसी प्रकार के किसी को आने जाने में दिक्कत ना हो, जो बाहर से दुकानदार आ रहे हैं उनकी उनके लिए क्या व्यवस्थाएं होनी चाहिए, उनको किसी तरीके की असुविधा ना हो, उनको सुविधा मिले, उस पर भी विशेष ध्यान इन्होंने दिया है। और सभी दुकानदारों से उन्होंने बातचीत भी की है और उनकी पीड़ा को समझा है कि उन्हें किस तरह की ज़मीन ज़मीन मिले, कहाँ अपनी वो दुकान लगाए, उसको लेकर उनको कल ज़मीन मिलेगी, कल ज़मीन के बाद वो अपनी दुकान लगाएंगे। हिंदुस्तान के हर कोने से दुकानदार आ रहे हैं और ददरी मेला में पुरानी परंपरा के तहत इस साल भी ददरी मेला को बेहतर और सुंदर बनाने में लगे हुए हैं। नमस्कार।